राम मंदिर के निर्माण को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जहाँ पर कहा जा रहा है कि VHP के ही मॉडल पर अब राम मंदिर का प्रस्ताव जो है उस पर विचार चल रहा है। तो ऊंचाई और एक मंजिल बढ़ाने के प्रस्ताव पर विचार होगा, जहाँ पर 125 से 160 फीट की ऊंचाई राम मंदिर की हो सकती है। तो ट्रस्ट की अगली बैठक होगी और उस बैठक में कहीं ना कहीं सहमति की बात यहां पर सामने आ रही है। तो बड़ी खबर आपको बता दें अयोध्या से है, राम मंदिर को लेकर एक बड़ी खबर, जहां पर VHP के ही मॉडल पर राम मंदिर बनेगा ये कहना है और प्रस्ताव पर ये चर्चा चल रही है, विचार चल रहा है। अमित दुबे फिलहाल हमारे साथ हमारे सहयोगी ज्यादा जानकारी के जुड़ गए हैं। अमित, हालांकि बीच में ये भी कहा जा रहा था कि शायद जो नक्शा पहले था उसके इतर कुछ और भी नक्शा बनाया जाए, तो अभी क्या मंत्रणा हुई है और क्या कहा जा रहा है आने वाली बैठक को लेकर? चलिए, लगता है कि शायद संपर्क यहाँ पर अमित से कट गया है। कोशिश करेंगे एक बार फिर से उनसे संपर्क करने की और ज्यादा जानकारी जुटाने की। तो बड़ी खबर आपको बता दें अयोध्या से, जहां पर राम मंदिर को लेकर ये बड़ी खबर मिल रही है और कहा जा रहा है कि ऊंचाई और एक मंजिल बढ़ाने के प्रस्ताव पर विचार किया जाएगा। अगली जो बैठक होगी उसमें यह संभव है कि उस बैठक में सहमति इसको लेकर बन पाए। तो VHP के ही मॉडल पर बनेगा राम मंदिर, ये कहीं ना कहीं तय यहां पर माना जा रहा है। प्रस्ताव पर हालांकि विचार है, 125 से 160 फीट की इसकी ऊंचाई की जा सकती है। तो अभी कुछ यहां पर साफ नहीं है, स्थिति इसको लेकर साफ तभी होगी जब ट्रस्ट की अगली बैठक होगी और उसमें सहमति यहां पर तमाम लोगों के बीच बनती हुई दिखेगी। तो आपको बता दें कि इससे पहले भी खबर आई थी कि आ, जो मंजिलें यहां पर बनाई गई है, दो मंजिला से लेकर उसको शायद तीन मंजिला यहां पर किया जा सकता है और आ, काफी कुछ बदलाव यहां पर किए जा सकते हैं। जो कि पहला यहां पर नक्शा राम मंदिर का तय किया गया था उसकी तरह कुछ और भी नक्शा जिसमें कुछ चीजों को और भी सम्मिलित किया जा सकता है। लेकिन फिलहाल ऐसे में जो बड़ी खबर सामने आ रही है उसमें कहा जा रहा है कि VHP के ही मॉडल पर राम मंदिर का निर्माण होगा और इस प्रस्ताव पर विचार चल रहा है। साथ ही ऊंचाई और एक मंजिल बढ़ाने के प्रस्ताव पर भी विचार होगा। तो 125 से लेकर 160 फीट की ऊंचाई यहां पर जा सकती है। हालांकि इन सब के बीच ट्रस्ट की जो अगली बैठक होगी उस बैठक में इन तमाम चीजों पर सहमति बन सकती है। तो हाल ही में ट्रस्ट यहां पर जो सदस्य शामिल हुए ट्रस्ट के, दिल्ली में एक बैठक का आयोजन यहां पर किया गया और उस बैठक में तमाम मुद्दों को लेकर चर्चा की गई, चाहे वो चंदे का क्या तरीका हो उसको लेकर या फिर मंदिर निर्माण का क्या तरीका हो और कब से यहाँ पर कार्य जो है वो शुरू होगा उसको लेकर हो। तो फिलहाल उन मुद्दों को लेकर चर्चा की गई। लेकिन इस चर्चा के बीच फिलहाल जानकारी ये कि VHP के ही मॉडल पर राम मंदिर बनने की बात सामने आ रही है। अमित दुबे का रुख कर लेते हैं, हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं। अमित, क्या जानकारी अभी इस पूरे मामले को लेकर, नक्शा क्या जिसको बदलने के पहले भी कहा जा रहा था कि शायद बदला जा सकता है, क्या बदला जाएगा और क्या अगली बैठक को लेकर जानकारी?
देखिए, सबसे बड़ी चीज की जब पहली बैठक हुई थी तभी विश्व हिंदू परिषद के नक्शे को हरी झंडी दे दी गई थी। यानी अयोध्या में ए, बात करें तो जो विश्व हिंदू परिषद का राम मंदिर का मॉडल है वही मॉडल बनेगा, लेकिन उसमें एक फ्लोर और बढ़ाने की तैयारी है।
हम्म।
दूसरे साथ साथ मंदिर परिसर के अंदर और कई सारी चीजें होंगी जिसमें कार सेवक शहीदों का स्मारक या जो RAMJANAMBHUMI से जुड़े हुए लोग हैं, राम भगवान से जुड़े हुए लोग हैं, चाहे वो दशरथ हो, हनुमान हो, उन सबके मंदिरों की बात अलग-अलग जगह जो तमाम परिसरों के लिए, चाहे वो प्रसाद वितरण हो या इस तरह के जो नक्शे थे उनकी बात यहाँ पे चल रही है।
हम्म।
अब जब दूसरी बैठक मार्च में होगी तो आगे की चीजें जो है उन्हें और आगे बढ़ाया जाएगा कि किस तरह यानी नक्शे को फाइनल रूप दिया जाएगा, लेकिन मंदिर मॉडल के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं की जाएगी। जो विश्व हिंदू परिषद का मॉडल है उसी मॉडल पे मंदिर का निर्माण होगा। जी।
चलिए, धन्यवाद आपका अमित हमारे साथ जुड़ने के लिए।